सब्सक्राइब विधान सभा चुनाव में दम दिखाने वाली राजनितिक पांटिया लोग सभा चुनाव से लगभगना दारत है अब तक भाजपा कॉंग्रिस के अलावा गोंजवाना गंतंत्र पांटी और बसपा ही मैदान में नजर आ लिए बाकी की शेत्रे पांटियां और मानिता प्राप्त राजनितिक दल की उपस्तिती लगने है वैसे लोग सभा चुनाव में तीसरी पांटियों की भूमी का यहां अर्से से खास नहीं रही है लोग सभा चुनाव के लिए भाजपा और कॉंग्रिस ने सभी सीटों पर अपने उमिद्वार घोशित कर दिये है वही गोंडवाना गरतंत्र पार्टी ने 10 सीटों पर चुनाव लड़ने का एलान किया है तो वहुजन समाज पार्टी ने भी जानजगीर के अलावा बस्तर सीट के लिए ही प्रत्याशी घोशित किया है वही विधान सभा चुनाव में दमखम के साथ उतरी जन्ता कॉंग्रिस 36 गर जोगी का कहना है कि वैसे भी हमारी पार्टी शेत्री पार्टी है और हम शेत्री मुद्दे को लेकर ही चुनाव में जाते हैं हमने पिछला लोगसभा चुनाव भी नहीं लड़ा था आम आदमी पार्टी के नेताओं के अलग सुर है आपका कहना है कि 36 गर में फिलहाल हम चुनाव नहीं लड़ रहे हैं हम देश हित में इंडिया अगठ भंदन का हिस्सा है इसके अलावा NCP, CPI सही दूसरे दल भी लोगसभा चुनाव से दूरी बनाए दिख रहे हैं आगामी लोगसभा चुनाव को लेकर करके हम रहंडिती बनाएंगे माननी रेडू जोगी जी के और अमीज जोगी जी के उपस्तिती में कोर कमेटी के सदस उपस्तित हो करके आगामी लोगसभा चुनाव करके रहंडिती बनाए जाएगी मैं यह कहना बताना चाहूँगा आपके लोगप्री टीवी चेनल के माध्यम से लोगसभा चुनाओं को लेकर के कॉंग्रिस पार्टी, भारती जन्ता पार्टी, गुणवाना पार्टी के तमाम कई ऐसे जो पत्यासी हैं लगातार हमारी पार्टी के निताओं के संपर्क में समर्थन के लिए लगातार फोन कर रहे हैं तो इस संबंद में कल जो है एक रणिती हम बनाएंगा बैटक करके अहम चर्चा करेंगा 36 गड़ में आम आदमी पार्टी लोग सभा चुनाओं इसलिए नहीं लड़ेगी कि अर्विंद केजरिवाल का एक जिद्ध है कि जब तक के विए मसीन है मने नरेन मोदियो भाचपा है तो चुनाओ 36 गड़ में तो कम से कम नहीं लड़ेगी जो दुर्गती विधान सभा चुनाओं में हुई है उसका इंपेक्ट अब भी बना हुआ है और यही कारण है कि प्रदेश में लोग सभा चुनाओं लड़ने से तीसरे मोर्चे के सभी राजनेतिक और शेत्रिय दल परहेच कर रहे हैं रायपूर से आएनेच 24-7 के लिए मनोज नायक की रिपोर्ट